कीजन टेलेंट में स्वागत है आपका आज हम आपके लिए लेके आए हैं हेल्दी नाश्टा ऐसा नाश्टा जिसे बच्चे वे बड़े सब खा सकते हैं और ऐसे वेक्ति भी खा सकते हैं जो अपना वेट लोज करना चाहते हैं इसके इंग्रेडिदेंट्स हम अभी बताते हैं आपको हम लेके आए हैं आज नमकीन चिल्ला बेसन बेसन हमने ये बाला बाउल ये बाउल इस साइब का तीन बाउल हमें बेसन के लिए हैं आज हम हमारी पूरी फैंबली के लिए नमकीन चिल्ला बना रहे हैं इसको बड़े और छोटे सभी खुश होके खाते हैं इसके लिए हमने तीन कटोरी बेसन एक बड़ा प्यास जिसको हमने चॉप कर लिया है चार हरे मिर्चे और एक शिमला मिर्च और ये मैंने मूं पहले जिससे अब ये फूल गई है और नरम भी हो गई है इसमें हमने हाफ स्पून हल्दी चोटा स्पून लिया है मैंने हाफ स्पून मैंने अजवायन लिया है मिर्च प्यास और मूं हमने इसमें डाल दिया अब हम एक चमच नमक लाल मिर्चे मैं नहीं डाल देहीं हूं प्योंकि मैंने हरी मिर्चे ज्यादा लेगी थी दिखने वाली चार मिर्चे लेगी थी अब इसमें मैं एक पिंच काली मिर्च और एक पिंच काला नमक डाल देह इससे स्वाद और बढ़ जाता है अब इस सारे का हम मिक्स्टर बना लेखते हैं एक घॉल बना लेखते हैं अनिया की डालाहदी साल बढ़ अनिया की इससे भी टेस्ट और ज़़ादा है हमने घॉल त्यार कर लिया है इसमें कोई गार्ट नहीं बढ़ने चाहिए एकम स्मूथ होना चाहिए और ये ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पटला होना चाहिए अब हम चल्वा प्यार करते हैं गैस ओन कर लिया है हमने चुरुवात में फ्लें हाई रखेंगे और पहले तवे पे हम ग्रीज कर लेंगे वेजटेबल ओयर अगर स्पैचला है तो स्पैचला की हल्प से नहीं तो हम स्पून का भी यूज कर सकते हैं अच्छे से घ्रीज कर ल बहुत अच्छा होता है हमने हाफ बाउन ले दिया है और इसको ने फैला दिया है पहले क्या करते थी नेरे जी के हाथ से ही फैला देती थी इसको लेकिन मैं यहाँ स्पूम से फैला रही हुए इसके ना को हाथ देता है और ना ही एक लगती है बहुत अच्छे से यह फैल जा अब इसके थोड़ा तेल हम साइब से और कीज़ करनें तक यह जिना आपी पहना इनने शुरुआत करी है पहना है तो इसलिए थोड़ा का तेल प्यादा लगता है अगरवाइस तो बहुत समय ज़रूरत करती है देगी अब यह उपर से ज्राइ हो गया है इसको अब हम पलगे करना का इति हो अनपकम से शिंद उपया है करता है करना है कंदी है किनारी से अल्वकां है कब हम पाल अई ह्यादा मैं लेजलें का क्मोन गचा बचकी ढिटा ग्यादा, को ए norm अधिवीर क्रें भीख सिख़ू करने है और अफ दे साथ हमसोगि पाल प्राफ बोड़ा सा पैशे डाल सकते हैं, ताकि अर्चे से लखने हैं अब हुँ एक और चिल्ला बनाने जाएंगे अगर जम लगता है वही अमारे पोल्ण राएंगे, तो बोड़ा बोड़ा बनाने जाएंगे इसको मैंने थोड़ा लोग कर दिया था, आप तेज करती हूँ, हाई कर दिया है मैंने फ्रेम को और इसको स्मूथ ली इक पर तैबार दिया रहे, देखे इसकी शेफ पे इतनी अच्छी है यह हमें पल्ठ लिया है, यह देखे एक तरफ से सीख चुका है अच्छे से, और अलका साथ वेजटेबल ओईल में उट्रीस कर देखें, वेजटेबल ओईल आप कोई भी यूस कर सकते हैं, मस्टाड ओड़ा, कोई भी देल आप यूस कर सकते हैं, कोई भी वेजटेबल या मस्टाड ओड़ा, ओली बोईल हो, मुंफली का तेल हो या फिर साब भी वो, बहुत सारे तेला ते मार्केटिक लेज़ते हैं, या तिल का तेल ही गए चार चिल्ले हमारे ड़ाड़ी हो चुके हैं, और चार और बन जाएंगे, इस तीन कट औरी बेसं से, आड चिल्ले बन गई है जो कि चार बैक्स दी बोड़ो तरसे से खा सकते हैं चार लोगा इसमें इसको हम सोग दिया के लिए देखने के लिए तयार रहें नेक्स्ट विए लिए शेयर करेंगे आपके साथ अब अगली वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ओके करेंगा, झाल टो करेंगे हमार चैनल सब्सक्राइब करेंगे हमारा जो डन्सक्क नो बåी सकते हैं, यह हमारा शेक जाला पक्राइब करेंगे साथ है, झाला उन्ध лиस द। dark bol करेंगे हैं?